साथियो नमस्कार ये जो पाट तू दिखलाने जा रहे हैं दिखलाने से पहले इस मंज पर एक ऐसा है इंसान से आपका परिचे कराएंगे जो हमेशा दूसरे का काम के लिए माने जाते हैं वो है हमारे उत्पल्दा उत्पल्दा एक ऐसा इंसान है जो हमारे दिल के बहुत कर हम बच्पन से जुड़े हुए जब हमारा एज था मुश्किल से आठ या दस साल तब से हम इन्हें जानते हैं तो इन्हें कहीं से सूचना मिला कि मुबारक जी माइथन डेम आये हैं साफ पकड़ने के लिए तो इनसे रहा नहीं गया और देखने के लिए चले आए कि आखिर म मुबारक कौन सा साफ पकड़ेगा तो यह हमारा पंचेत का ही बासिंदा है वहीं काफी दीन तक रहे और अभी कहां है आप कुल्टी में सिफ्ट कर गए हैं लेकिन दिल है पंचेत दिल है माइथन सिर्फ रहते हैं कुल्टी में और हमेशा इनका सोच पोजेटिव रहता है कि कैसे हम एक दुसरे का मदद करें कैसे किस रूप से उपकार करें जो और लोग हमारी काम को देखकर लोगों के अंदर एक परिर्णा दायक बन जाएं दादा बुसुन आपनी अमी एक टा साप देखा छी की भावे जाले फेसे आछे समय समय का बात है साथियो कुछ ऐसा सिच्वेशन आ जाता है दादा को हमने एक चिठी दिया था कि इस एरिया में अगर छोटा मोटा एक सांप का अगर बचाव केंद्र बना दिया जाए तो और भी बहुत सारे लोग जुड़ जाएंगे इस काम से और लोग मारेंगे नही नहीं बलकि बचाव है तू हमें बुलाएंगे तो प्रोसेस चल रहा है कोसिस है कोसिस जारी है देखा जाए आगे क्या होता है अगरी तरह नेट में फसा हुआ था तो लगभग हम लोग आधा से अधीक निकाल चुके हैं आप लोग हमारी मदद कीजिए मदद में कुछ न कि यह कोब्रा साफ है इसका रूप सबसे अलग होता है पकड़िये पूछ पोई भी आई है कि अधिक निया कि अधिक अधिक बस थोड़ा ब्लेड दे दीजिए सर ब्लेड को लिए खोल भूल तो पर अधिक हैं अ कि अधिक हैं ऐसे पकड़िये सर साप हमारे सत्रू नहीं है यह हमारे पर्यावरन मित्र हैं आप ज्यादा संख्या में साप मारते हैं चूहों का संख्या बढ़ जाता है चूहा क्या करता है 70% धानर गेहों को खा जाता है चूहा हर महिना बच्चा देता है और साप साल में एक ही बार अंड़ा बच्चा देता तो साथियों थोड़ा सपैड़ जी आप देखिए एक नेट में बुरी तरह फसा हुआ है और कुछ बुद्धी जीवी लोग हमें सूचना दिये हैं कि मुबारकदा अगर आते हैं तो यह साफ बिल्कुल बच जाएगा तो हम लोग कोसीज कर रहे हैं कि इसे नेट से पुन र मुझ हम पकड़ लिए इसलिए डरे ने यह गेहुवन है साच्छात कोब्रा है गोब्रा एक जानलेवा साफ होता है इनका मोबाइल बार बार थोड़ा सा कोशिश कीजिए एक दो मिनेट हट जाएए अपने से कि यहां पकड़ लिए सर कि बहुत बुरा तरह यह हमें लगता है कारेंट जाल बोलके कोई जाल है जिसके कारण में बहुत ज्यादा बुरा तरह यह फंस चुका है कि यहां पकड़िया है यहां से पकड़िया मुह के पास से कुबरा का एक बुंद जहर बीस से पचीस लोगों को मारने में सच्छम है कोई भी साप किसी भी बैक्ती को अगर काटता है तो सोच पोजेटिव रखिए होस्पीटल का सहारा लें मेडिसियन का सहारा लें डॉक्टरी सला लें ओजागुनी जाड फोंक तंत्र मंत्र के चक कि बलट निकारहे नकास्था कहीं कुछ नहीं निकल रहा है जाल-जाल से नेट से कारेंट जाल है ना मुभारिक जीए ऑसा सांत रही है सर उसके बाद पिर जो बोलिएगा दो-चार मिन्त बाद फिर अराम से बाट्षित किजीएगा एधर से लिदे रिकत जाल से चोट लगा हुआ है हारा हुआ जुवारी और जखमी सिर बहुत खतरनाक होता है चुकि सांप इंज्वाइड है यानि घायल है थोड़ा साभी अगर हाथ हमारा यहां से छुड़ जाए तो फिर आप लोग भोज खाने आईएगा है भोज का दावत ले लिजिए अभी यह थोड़ा डीटॉल और सेवलों साफशुत्रा करके बेटाडिन महलम लगा दिया जाया ना बिलकुल ही ठीक हो जाएगा है जैहिंद जैभारत और बंदे मात्रह